समांतर परिपत में हर एक प्रतिरोधक या फिर उपकरण उसके अलग शाखा से सलगन होता है शाखा के रेखाओं का अर्थ होता है कि यहां आवेश को बाय परिपत को पार करने के लिए अनेक रास्ते मिल जाते हैं हर एक आवेश जो बाय परिपत के लूप को पार करेगा वो शाखा में स्थित एक ही प्रतिरोधक से गुजरेगा जब आवेश परिपत की शाखाओं तक या कहे आसंधी तक पहुँचता है तब वो कम विभोवाले टर्मिनल तक की शाखा दवारा जाया जाये ये चुनता है शाखाओं को इस प्रकार पुर्थक किया जाता है कि एक शाखा से दूसरी शाखा में अधिक आवेश का समावेश हो सके बहराल जब हम इन सब बातों का एकत्रित विचार करें तो हम पाएंगे कि सारी शाखाओं में जितना विद्यूद प्रवा है अगर उसे जोड़ दिया जाए तो वो शाखाओं से बाहर के स्थानों के विद्यूद प्रवा जितना ही होता है या ये नियम के विद्युत प्रवा हर जगा एक जैसा होता है, काम तो करता है, पर उसमें भी एक मज़ेदार बात होती है शाखा के बाहर जो विद्युत प्रवा होता है, वो व्यक्तिवत शाखा में स्थित विद्युत प्रवा के जोड के समान होता है वो प्रवाह एक ही मात्रा में होता है बस उसका अलग-अलग मारगों में प्रथकरन किया जाता है सारांश के रूप में हम इसे एक समिकरन के रूप में देखेंगे I total is equal to I1 plus I2 यहां पर I total से तात्परी है शाखा के बाहरस्थित विद्युत प्रवाह और I1, I2 और I3 परिपत के एक शाखा में प्रस्थित विद्युत प्रवाह को दर्शाता है इस आरेक में हम दो प्रतिरोधकों को देख सकते हैं बिंदु A और बिंदु B पर जो नोड है उसे यह प्रतिरोधक समानतर है बिंदु A से आवेश प्रवाहित होना शुरू हो जाता है जिसका दर 6 एमपियर है वो आगे जाकर दो पत्थों में विभाजित हो जाते है एक पहले प्रतिरोधक से गुजरता है और दूसरा दूसरे प्रतिरोधक से होकर गुजरता है पहली शाखा जहां पर पहला प्रतिरुधक है वहां का प्रवा चार एंपियर है और दूसरे प्रतिरुधक की शाखा में प्रवा आठ एंपियर है जब ये दोनों शाखाए B बिन्दू पर मिलकर एक रेशा बनाती है तक प्रवा फिर से एक बार 12 A हो जाता है इस प्रकार हम इस सिधान्त की सिधता को देख सकते हैं कि शाखा के बाहर जो प्रवा है वो व्यक्तिवत शाखाओं के जोड के जितना होता है I total is equal to I1 plus I2 12 A is equal to 4 A अधिक 8 A समतोल्य प्रतिरोध परिपत में समतोल्य प्रतिरोध का अर्थ है कि परिपत में एक अकेले प्रतिरोधक द्वारा उतनी ही मातरा में प्रतिरोध स्थापित किया जाएगा जो परिपत में स्थापित अन्य प्रतिरोध को द्वारा स्थापित प्रतिरोध के प्रभाव के समकक्ष, समान हो समानतर परिपत में समतोल्य प्रतिरोध की गणना करने का गणिती ये समिकरण कुछ इस प्रकार है 1 upon REQ is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 जहां पर R1 और R2 व्यक्तिकत प्रतिरोधकों के प्रतिरोध की मातरा है ये प्रतिरोधक समानतर रूप से जुड़े हुए हैं दो प्रतिरोधक समानतर शाखाओं पर स्थित है दोनों का प्रतिरोधक मूल्य क्रमशाह 6 ओहम और 3 ओहम है व्यक्तिगत शाखा द्वारा आवेश को प्रतिरोधित किया जाएगा जिस शाखा में तीन ओहम का प्रतिरोधक हैं वहां अधिक आवेश प्रवाहित होगा 8 A वही दूसरी और 6 ओहम वाले प्रतिरोधक के द्वारा कम आवेश प्रवाहित होगा 4 A समिकरण के अनुसार समतुल्य प्रतिरोध दो एहम होगा और परिपत में विद्युत प्रवा अभी भी 12 A ही रहेगा वोल्टेज में कमी है आवेश हर एक प्रतिरोधक में से नहीं गुजरता है बलकि वो सिर्फ एक ही प्रतिरोधक से होकर जाता है इसलिए प्रतिरोधक का संपूर्ण वोल्टेज उस प्रतिरोधक के मामले में कम होता है और उसे बैटरे के वोल्टेज के समान होना जरूरी होता है आवेश एक प्रतिरोधक से होकर गुजरता है या दो इसे कोई फर्क नहीं पड़ता आवेश के द्वारा किसी भी परिपत पर किसी भी प्रतिरोधक के पार जाते समय जो वोल्टेज की कमी आती है वो बैटरी के वोल्टेज की जितनी होनी चाहिए इस सिद्धान्त को निम्नलिखित समिकरन द्वारा दिखाया जा सकता है अगर तीन प्रतिरोधक है जो समांतर शाखाओं पर स्थित है जिने 24 वोल्ट की बैटरी से उर्जा प्राफ्थ होती है तब इन तीनों प्रतिरोधकों द्वारा व्यक्तिकत द्रिष्टी से जो वोल्टेज में कमी आएगी वो 24 वोल्टेज होना जरूरी है परिपत से जाते हुए आवेश का इनमे से एक ही प्रतिरोधक के साथ सामना होगा इसलिए एक ही वोल्टेज की कमी जो 24 वोल्टेज है होने वाली है विद्यत विभवांतर का आलेक वो संकल पनात्वक सादन है जिसके द्वारा परिपत के अनेग बिंदूओं में जो विभवांतर है उसे दर्शाय जाता है इसी कारण परिपत का आलेक करते समय हमें उससे सम्मन्दित विद्यत विभवांतर के आलेक का भी ध्यान रखना जरूरी होता है जिस प्रकार आरेक में दिखाया गया है A, B, D इन सारे बिंदूओं उपर उच्छ विद्यत विभव है कोई आवेश उन दो सम्भावित पतों में से किसी एक पत को ही चुनेगा इसलिए B बिंदू में से एक अकेला आवेश C बिंदू की ओर बढ़ेगा और फिर उस शाखा में स्थित प्रतिरोधक के पार जाएगा आवेश अपने उच्छ विद्यत विभव को तब तक नहीं खोता जग तक वो प्रतिरोधक के पार नहीं जाता जब आवेश प्रतिरोधक के पार गुजरता है वो पुना एक बार शुन्य वोल्ट हो जाता है और रेनात्मक टर्मिनल के ओर लोट आते हैं ताकि उनके वोल्टेज में बढ़ोतरी आ जाए श्रेणी क्रम परिपत के विपरीट समानतर परिपत में बाहिय परिपत से होकर जाती समय सिर्फ एक बार ही वोल्टेज में कमी आती है सारांश हमने सिमुलेशन के जरीए श्रेणी क्रम और समानतर परिपतों के बारे में जाना इसके साथ अंतरगत और भाय परिपत में संचार करते समय आवेशो के ब्यवहार को समझने की कोशिश की